Hey foodies, welcome to my YouTube channel. तो आज हम सीखेंगे Indian style masala macroni की रेसिपी और इसे हम Indian style में बनाएँगे। जैसे आपने सुना ही कि मैंने अभी Indian style का नाम लिया अपनी dish के नाम के आगे, तो हम इसे पूरे देसी स्टाइल में बनाने वाले हैं। और मैं बीच बीच में आपको टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताऊंगी कि कैसे हम लोग अपने पास्ता को या मैक्रोनी को बहुत ही ऑसम टेस्ट दे सकते हैं। और आखिर में मैं आपको बताऊंगी कि बचे हुए पास्ता और मैक्रोनी से हम क्या-क्या dish बना सकते हैं। तो stay tuned with me for that and for the whole recipe also. तो चलिए हम अपनी Indian style masala macroni की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Indian style masala macroni banane ke liye hamen chahiye
हमें चाहिए एक टेबलस्पून रिफाइन, दो से तीन टेबलस्पून butter, butter हमें खूब सारा चाहिए, हाफ टेबलस्पून cumin seeds मतलब जीरा, दो टेबलस्पून garlic, उसे मैंने finely chop कर लिया है, दो टेबलस्पून Ginger, उसे मैंने finely chop कर लिया है, और दो हरी मिर्च, उसे मैंने finely chop कर लिया है, एक बड़ी प्याज, उसे मैंने finely chop कर लिया है, एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून coriander powder, एक बड़ा टमाटर, उसे मैंने finely chop कर लिया है, नमक स्वाद अनुसार, तीन टेबलस्पून tomato ketchup, एक बड़ी शिमला मिर्च capsicum, उसे मैंने finely chop कर लिया है, बहुत सारी धनिया पत्ती मतलब coriander leaves, 250 ग्राम मैक्रोनी जिसे मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है और उसके बाद मैंने इसे अच्छे से ऑयलिंग भी कर दी है। और ये सीक्रेट water, ये एक हमारी सीक्रेट टिप है जो मैं अपने वीडियो के बीच में प्रोसेसिंग के टाइम आपको बताऊंगी कि क्या है और इसके फ़ायदे क्या हैं।
पहले मैं एक फ्राई पैन लूँगी, उसमें मैं डालूँगी एक टेबलस्पून रिफाइन, उसके बाद मैं इसमें डालूँगी दो टेबलस्पून butter, उसके बाद मैं इसमें डालूँगी हाफ टेबलस्पून जीरा मतलब cumin seeds, उसके बाद मैं इसमें डालूँगी finely chopped garlic लहसुन, उसके बाद मैं इसमें डालूँगी finely chopped Ginger मतलब अदरक, और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी हरी मिर्च जो भी मैंने बारीक काट ली थी।
जो मैंने यहाँ पे butter के साथ लहसुन, अदरक और मिर्चा डाल के उसमें जीरे का छौंक दिया है ना, उससे क्या होगा कि बहुत ही अच्छा एक Indian style टच आएगा और हमारा मैक्रोनी उतना ही अच्छा बनेगा। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी finely chopped onion, प्याज, और इसे हम हल्का सा स्टर करेंगे।
प्याज को ज़्यादा कुक नहीं करना है, हम इसे बस ट्रांसपेरेंट होने तक कुक करेंगे, क्योंकि अगर हम इसे ज़्यादा कुक करेंगे तो हमारा जो प्याज का क्रंचीनेस है वो ख़त्म हो जाएगा। तो हमें उसे ख़त्म नहीं करना है, हमें उसे अपनी डिश में मेंटेन रखना है, तो इसलिए मैं इसको ज़्यादा कुक नहीं कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, फिर मैं डालूँगी इसमें हाफ़ टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक टेबलस्पून धनिया पाउडर। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी हमारे finely chopped tomatoes और इसे हम अच्छा सा स्टर देंगे। उसके बाद मैं डालूँगी इसमें अ पिंच ऑफ सॉल्ट, एक चुटकी नमक, या आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी नमक डाल सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थ्री टेबल स्पून केचप। ये एक सीक्रेट टिप है, ये यूजुअली लोग नहीं डालते हैं, बट इससे क्या होगा ना, एक बहुत ही स्वीट एंड सोर वाला टेस्ट आएगा। तो आप प्लीज़ इसे ज़रूर अपने टिप्स में रखिएगा कि आपको थ्री टेबल या अपने अकॉर्डिंग जितना भी आप यूज़ करना चाहें उसके अकॉर्डिंग केचप डालना है। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी। ये नॉर्मल पानी नहीं है, ये वो हमारा जो सीक्रेट था ना टिप्स में वो है। ये जो है ना कि मैक्रोनी बॉईल करने के बाद जो हमारा पानी बचता है वो यूजुअली हम फेंक देते हैं, बट मैंने उसमें से थोड़ा सा पानी अपने इस ग्रेवी में डालने के लिए रखा हुआ था, मैक्रोनी में डालने के लिए रखा हुआ था, क्योंकि इससे क्या होगा ना, इसमें मैक्रोनी का पूरा टेस्ट आ गया है, पूरे न्यूट्रिशंस जो है मैक्रोनी के इसमें आ गए हैं, तो ये पानी बहुत हेल्दी होता है। तो इसको हम लोग यूज़ करेंगे अपना मैक्रोनी बनाने के लिए और इससे टेस्ट हमारा दो गुना बढ़ जाएगा। आप अभी तक सोच रहे होंगे कि मैंने इसमें capsicum शिमला मिर्च क्यों नहीं डाली है, तो क्या होगा ना कि हम उसको पहले डाल देंगे तो वो पूरा एकदम सीज जाएगा, अच्छे से कुक हो जाएगा और उसका जो क्रंचीनेस होता है वो ख़त्म हो जाएगा। हमें वो क्रंचीनेस को ख़त्म नहीं करना, इसलिए मैंने उसे अभी भी नहीं डाला है, वो उसे हमें लास्ट में डालना है। इससे क्या होगा ना कि बॉइल्ड और क्रंची दोनों वाली टेस्ट आएगा, तो काफ़ी अच्छा लगेगा खाने में। अब मैं इसमें डालूँगी हमारी finely chopped शिमला मिर्च। तो आप देख सकते हैं इसको मिक्स कर रही हूँ मैं और कितना अच्छा कलर आ रहा है। और हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है, मैंने पहले ही बताया था कि हमें इसे क्रंचीनेस का ख़त्म नहीं करना है, तो मैं इसे ज़्यादा कुक नहीं करूँगी। इसमें से बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है और इस रेसिपी के बाद शायद मेरी यूनिक थिंग्स आपको या ट्रिक्स आपको पता चलेंगी कि मैं कैसे अपना देसी स्टाइल मैक्रोनी पास्ता बनाती हूँ। तो चलिए और हम आगे अपनी प्रोसेस कंटिन्यू करते हैं। उसके 30 सेकेंड बाद ही हम इसमें अपनी मैक्रोनी ऐड कर देंगे। तो अब मैं इसमें मैक्रोनी ऐड करूँगी।
और मेरे पास काफ़ी लार्ज क्वांटिटी में मैक्रोनी है तो मैं इसे थोड़ा थोड़ा करके ऐड करूँगी, एक बार मैं पूरा नहीं ऐड कर रही हूँ।
अगर आप इसको मैक्रोनी को टॉस करने में कंफर्टेबल नहीं है, जैसे मैं अभी नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि बहुत लार्ज क्वांटिटी में है, तो आप इसको कैसे भी यूँ ही स्टर मत करिए। इसे स्टर करने का एक प्रोसेस होता है, नहीं तो क्या होगा ना कि हमारी मैक्रोनी जो है टूट जाएगी। इसे हमें क्या करना है, stir flip and drop, stir flip and drop, ऐसे करना है हमें।
एट लास्ट मैं गार्निशिंग के लिए इस पर थोड़ा सा coriander leaves मतलब धनिया पत्ता डालूँगी। और हमारी मैक्रोनी एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। तो चलिए हम अब इसे सर्व करते हैं। सो here we go, हमारी Indian desi style macaroni pasta is ready to eat. तो आप भी इसे बनाइए और खाइए।
तो मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि मैं बची हुई मैक्रोनी से या सिर्फ बॉइल्ड मैक्रोनी से क्या न्यू डिशेस बना सकते हैं। तो हमारी डिश नंबर वन है, हम लोग इस लेफ़्ट ओवर मैक्रोनी से सैंडविच बना सकते हैं। हमें यहाँ पे लेना है दो पीसेस ऑफ ब्रेड और उसके बाद हमें मैक्रोनी अपनी उसमें फिल करनी है इक्वल क्वांटिटी में, अच्छे से स्प्रेड कर देना है। और उसके बाद उस पर हमें डालना है एक शीट चीज़ की, या आप ग्रेट करके भी चीज़ डाल सकते हैं। और उसके बाद हमें इसे ग्रिलर में या तवा पे रोस्ट करना है। तो हमारी पहली मैक्रोनी की रेसिपी रेडी है। अब मैं आपको बताऊंगी हमारी दूसरी रेसिपी जो हम मैक्रोनी से बना सकते हैं। बट इसके लिए हमें लेफ़्ट ओवर मैक्रोनी नहीं चाहिए, सिर्फ Boiled Macaroni चाहिए, एकदम प्लेन Boiled Macaroni. इससे हम क्या बनाएंगे ना, इससे हम मैक्रोनी सैलड बनाएंगे। इसमें हम मैक्रोनी के साथ चॉप्ड tomato, onion, cucumber और कैरेट या बीटरूट्स, जो भी आप सैलड यूज़ करते हो खाने में, वो आप डाल सकते हैं। और मिंट और coriander leaves यूज़ करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ये आप ज़रूर डालिएगा अपने सैलड में। और स्वाद अनुसार नमक एंड थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर और उसमें थोड़ी सी आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं एंड जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं।
उसके बाद इसमें थोड़ी सी मेयोनीज़ ऐड करके सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और here we go, हमारी macaroni salad is also ready.
तो मैंने आपको मैक्रोनी से और बाकी डिशेस भी बता दी हैं, तो आप भी इन तीनों डिशेस को ट्राई करिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.